क्या आप भी कब्स की समस्या से परिशान रहती हैं? तो आज हम आपको कुछ ऐसे घरेल उपाय बताएंगे जो आपको कब्स की समस्या से बिल्कुर निजात दिला सकते हैं बस आपको इनको करके जरूर देखना है आप इनको एक बार आजमा के जरूर देखें फिर देखें कैसे ये कारगर होते हैं? आयूर वेद में कब्स के लिए बहुत सारे उपाय बता गए हैं जिने हम अपनी लाइफस्टैल में सामिल यदि कर लेते हैं तो आप कई सारे बीमारियों से बसकते हैं आई हम आपको बताते हैं आज के लिए कब्स की समस्या से बचने के लिए कुछ ऐसे ही आई वेदिक घरे लूने उसके आज की लाइफस्टैल में कब्स की समस्या आम हो गई है आम होती है समस्या दरशल कई बीमारियों कारण बनती जा रही है बहुत ही कॉमन से इस बीमारी को लोग हलके में ले लेते हैं और तमाम समस्थे यहीं से सुरू हो जाती है कई बार हम डॉक्टर की सलह पर दवाईों को सेवन भी करते हैं लेकिन इसका असर जादा दिनों तक नहीं रहता कई बार ऐसी दवाईयां हमारी सेथ को और ज़्यादा नुकसान पहुंचाने लगती है ऐसे में आयरुवेद की मदद से हम पुराने से पुराना कब्ज से भी छुटकारा पा सकते हैं आयरुवेद भहुत पुराना ग्रंत है जिसमें कई सारे बीमारियों के बारे बताए गया है आयरुवेद में कब्ज के लिए भी कई उपाइब बताएगे हैं जिने लाइफस्टैल में सामिल करने तो हम तुरंत ही इससे चुटकारा पा सकते हैं इसकी अच्छी बात यह है कि इन घरेलों नोसकों कोई side effect भी नहीं होता है जहां medicine का सबसे यादर side effect होता है वहीं आयरवेद का बिल्कुल भी side effect नहीं होता अगर हम कब्स के उपचार में इन घरेलों नोसकों को अपनाती है तो यह हमारे पेट से जोड़ी अन्य सभी प्रकार की समस्यां को भी ठीक कर सकती है हम आपको बता दे कबज से दातपर्ये पेट की समस्या से है जिसमें वैकति को मल ट्याक करने परिशानी होती है और उसे मल ट्याक करते से में काफी दर्थ भी होता है जिसके लिए उसे मेडीकल साहता लेनी पड़ती है इस स्तिती में मल यानि श्टूल सक्त हो जाता है और सूख जाता है जो दर्द का कारण बनता है आई हम आपको बताते है कुछ ऐसे ही हो पाय जिससे आप कब्स को दूर कर सकते हैं पहला है आप गरम पानी में नीबू और कैस्टर ओल मिला कर पिएं इससे आपको कब्स में रात मिलेगी दूसरा है सुभा उठने के पश्चात तुरंत ही हलका गुनगुना पानी करें और उसमें नीबू मिला कर पीना चाहिए इससे आपका पेट ब्लू को साफ राएगा और कब्स की समस्ता से चुटकार मिलेगा तीसरा है रात में सोने से पहले आप गरम दूद में हलका सा केश्टर रॉयल डाल कर पिए आपका पेट सुबा बिलकुल साफ हो जाएगा अगला रात को सोने से पहले एक ग्लास दूद में एक चमाश शहद मिलाकर धीरे धीरे पिए इससे भी आपको कब्स की समस्या से रात मिलेगी सुबा के समय गरम पानी में नीबू और हलका सा काला नमक मिलाकर पी सकते हैं और त्रिफला को पानी में आप रात भर भिगो दे उसको आप जब फूल जाए तो सुबह उसके पानी का से बन करें इससे आपका पेट बिलकुल साफ रहेगा और कब्स की समस्या नहीं होगी आप हो सके तो सुबह के समय यानि ब्रेकफास्ट में पापीदा या अमरूद का सेवन करें ये पाचन के लिए बहुत अच्छे फल होते हैं और इससे पेट बिलकुल अच्छा रहता है कब्स नहीं बनने देता अगला अंजीर को दूद के साथ भी आप पी सकते हैं कुछ दिनों तक इसका इस्तमाल चरूर करके देखें रोज 6-7 गिलास पानी के सेवन अविश्य करें इससे कम पानी ना पिए आईए अब हम आपको बताते हैं कि कब्स के क्या कारण होते हैं आकर ये क्यों हो जाता है अभी हमने आपको बताए कब्स से बचने के उपाए अब हम आपको बताते हैं किस कारण से होता है यदि वेक्ति दिन भर कम पानी का सेवन करता है तो भी कब्स बन जाता है या फिर आप ज़्यादा तेल मसाले का सेवन करते हैं तो भी पेड में कब्स की समस्या बनने लगती है या फिर आप computer में बैठे एक जगे घंटों बैठे रहते हैं तो भी कब्स बन सकता है संतलित मात्र में खाना नहीं खाना भी कब्स बना देता है पैन किलर का ज़्यादा इस्तिमाल करने से भी यदि आप ज़्यादा दवायों के सेवन करते हैं तो उससे भी आपका पेड खराब हो सकता है आपके पेड में कब्स बन सकती है तो यह कुछ ऐसे कारण थे जिनके वज़े से आपके पेड में कब्स बन सकती है तो आज हमने आज के वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें दोस्त के साथ शेयर कर दें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर बेल बेटन जुरू दवादें थैंक्स फूर वाचिंग